सभी को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्कार। उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे, तैयारी अच्छी चल रही होगी। तो फिलहाल आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं adverb के प्रैक्टिस क्वेश्चंस के बारे में। इससे पहले मैं adverb के जो कॉन्सेप्चुअल क्लासेस हैं वो मैं ले चुका हूँ ऑलरेडी। adverb के आप किसी भी चैप्टर का नाम लीजिए, मैं सारे चैप्टर्स की कॉन्सेप्चुअल क्लासेस प्लस उनके प्रैक्टिस क्वेश्चंस, जिसमें मैंने सौ से ज़्यादा प्रैक्टिस क्वेश्चंस हर क्लास में करवाने की कोशिश की है, और जो रेलिवेंट एग्जामिनेशन ओरिएंटेड क्वेश्चन है वो वाले, है ना। तो आज adverb के प्रैक्टिस क्वेश्चंस की बात करेंगे। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लेलिस्ट है Complete English के नाम से, ठीक है। तो Complete Cours है इंग्लिश का, वो प्लेलिस्ट है, उसमें आप सीक्वेंस में सारी वीडियोस देखिए जिसमें कॉन्सेप्चुअल क्लासेस भी हैं प्लस प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी हैं इंडिविजुअल चैप्टर के, और कंप्लीट चैप्टर्स हैं सारे के सारे। तो आज बात करेंगे adverb की। तो मैं वही बात आपको दोबारा बोलना चाहता हूँ, जब तक आपने कॉन्सेप्ट ना पढ़े हो तब तक प्रैक्टिस करने का फ़ायदा नहीं है। तो ये सेशन सिर्फ वही बच्चे देखें जिन्होंने adverb के कॉन्सेप्चुअल क्लासेस जो हैं वो मुझसे पढ़ी हैं, जो मैंने कॉन्सेप्ट्स पढ़ाए हैं वो आपने देखे हैं, ठीक है। तभी आप मेरे तरीके से सॉल्व कर पाओगे इसे। और शुरुआत करते हैं, बस टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, Tarun Grover english, और इसके अंदर मैं आपको टेलीग्राम के अंदर मैं आपको ये पीडीएफ भी भिजवा दूंगा, आप घर पे भी आराम से लगाते रहिएगा। अभी भी साथ साथ आपने क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करते हुए चलना है, स्लाइड्स आती रहेंगी, मैं वीडियो को पॉज करूँगा, आपने हाथों हाथ बनाने हैं और फिर मैं समझाता चलूँगा, आप देखते चलिएगा क्या गलती हुई क्या नहीं हुई। करें भाई शुरुआत, रेडी सभी? चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहली स्लाइड आपके सामने आपके स्क्रीन के ऊपर, फटाफट से वीडियो को पॉज करो और इनको बनाओ और अब समझते हैं। चलिए, उम्मीद करता हूँ बना लिया होगा आपने। शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन की, that person is very better. मैं एक बात आपको और बता दूँ, सौ से ज़्यादा क्वेश्चन आज हम करने वाले हैं, ठीक है। तो जल्दी जल्दी बनाने हैं, आपने कोशिश करनी है। That person is very better as compare to aforetime. Aforetime का मतलब होता है पुरानी स्थिति से या पुरानी सिचुएशन से। तो वो पर्सन आज के टाइम पे ज़्यादा बेटर है अगर कंपेयर करें पुराने टाइम से। तो आपको पता है बेटर लिखा हुआ है, कंपैरेटिव डिग्री है, और कंपैरेटिव डिग्री को मॉडिफाई वेरी नहीं करता है। कौन करता है बच्चे? मच करता है। कुछ बच्चे यहाँ पे ये आर्ग्यू कर सकते हैं, सर वेरी को वेरी लिखा रहने दे और बेटर को गुड कर दे, ऐसा भी कुछ स्टूडेंट्स बोल रहे होंगे। देखो कर सकते हो, ये भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि पॉजिटिव डिग्री को वेरी मॉडिफाई करता है। लेकिन अगर आप सेंटेंस का थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट देखेंगे तो कहीं ना कहीं कंपैरिजन हो रहा है, भले ही then ना लिखा हो लेकिन इनडायरेक्ट कंपैरिजन हो रहा है, तो मच बेटर लिखना ज़्यादा अप्रोप्रिएट होगा। By the way error second part में ही होगा, आप कोई भी सिचुएशन को फॉलो करें, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग मच बेटर ज़्यादा अप्रोप्रिएट है। That person is much better as compare to aforetime. He is much wiser compare to his brother. देखो फिर से कंपैरिजन हो रहा है एक तरीके से, चाहे भले then ना लिखा हो लेकिन इनडायरेक्ट कंपैरिजन है। इनडायरेक्ट कंपैरिजन है तो मच को मच लिखा रहने देंगे और वाइज को क्या कर देंगे, wiser. He is he is much wiser compare to his brother. मैंने he is को कुछ और पढ़ दिया था क्या? कोई बात नहीं, चलिए। सोशल इंटरकोर्स की बात कर रहा है, मतलब समाज में जब वो बाहर जाता है, लोगों से बातचीत करता है, तो उस केस में जो वो है वो ज़्यादा, जो मतलब ही है वो ज़्यादा वाइज है अगर कंपेयर करें उसके ब्रदर से।
It is too much painful, painful. अब टू मच और मच टू वाला कॉन्सेप्ट अगर आपको ध्यान हो तो मैंने कहा था मच टू और टू मच, इसको कैसे याद रखना है आपने? तो जो टू होता है बेसिकली अपने बाद एडजेक्टिव लेता है, आप लोग जानते हैं टू स्ट्रॉन्ग टू वीक, तो ऐसे आप याद कर सकते हैं कि मच टू के बाद एडजेक्टिव आएगा और टू मच, मच बेसिकली अपने बाद नाउन लेता है, तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि टू मच के बाद नाउन आएगा। जैसे अगर मैं बोलूँ too much pain, pain noun है, लेकिन अगर मैं मच टू बोलूँगा, मच टू, तो पेनफुल बोलना, बोलना पड़ेगा। ऐसे यहाँ पे टू मच लिखा हुआ है, मच के बाद बेसिकली नाउन आता है, तो आप इसे पेन एक्सपीरियंस नहीं कर सकते क्योंकि पेन एक्सपीरियंस कुछ नहीं होता। या एक्सपीरियंस नाउन है, उसको मॉडिफाई करने के लिए एडजेक्टिव तो चाहिए, पेनफुल तो चाहिए। अगर पेनफुल चाहिए तो आप इसे टू मच नहीं, इसे मच टू कर दीजिए। समझ में आया? बहुत ईजी था, ठीक है। I reached in the office some lately. Lately का मतलब होता है हाल फिलहाल में, यहाँ देरी की बात हो रही है, देरी के लिए लेट यूज़ करते हैं। द मच वाइजेस्ट, याद करो सुपरलेटिव डिग्री को मॉडिफाई दो तरीके से किया जाता है, the plus very plus superlative degree और much plus the plus superlative degree. तो या तो आप इसे ऐसे कर दी, कर दीजिए द वेरी वाइजेस्ट, या आप ऐसे कर सकते हैं मच द वाइजेस्ट पर्सन, दोनों सेम है, मैंने पढ़ाया हुआ आपको, ठीक है। जल्दी से अगली स्लाइड को पोज कीजिए और बनाइए इन क्वेश्चंस को। This matter was very hardly to tackle for me, ये मैटर बड़ा मुश्किल था मेरे लिए डील करना। तो मुश्किल के लिए हार्ड आता है, हार्डली नहीं, क्योंकि हार्डली का मतलब होता है ना के बराबर या शायद ही कोई, ठीक है। Police officer is too clever to be cheated, तो टू के बाद डिग्री आई हुई है, पॉजिटिव डिग्री का एडजेक्टिव और आगे to be plus third form है, कोई गलती नहीं है इसके अंदर। पढ़ाया हुआ ये स्ट्रक्चर कि इतना क्लेवर है कि उसे चीट नहीं कर सकते, ये स्ट्रक्चर एकदम सही है। This story is very interesting, interesting due to its profile, इसमें भी कोई गलती नहीं है वेरी इंटरेस्टिंग में, ठीक है, नो एरर है इसके अंदर। It was very only to, ये भी पढ़ाया हुआ है। एक टर्म होता है ओनली टू और एक टर्म होता है नन टू, दोनों में डिफरेंस क्या है? ओनली टू का मतलब होता है वेरी और नन टू का मतलब होता है नॉट वेरी। तो जब ओनली टू का मतलब वेरी ऑलरेडी ही होता है तो वेरी क्यों लिखा हुआ है यहाँ पे, सुपरफ्लुअस नहीं हो गया? तो इट वॉज वेरी गुड बोलो या ओनली टू गुड बोलो, एक ही बात होती है, यस और no? Although he is only to को सिर्फ टू से रिलेट मत कर लेना, टी डब्ल्यू टू वो अलग चीज़ है, ओनली टू अलग चीज़ है। ओनली टू का मतलब वेरी होता है, ध्यान रखिएगा। Although he is usually rude with everyone, he behaved nice with, nice नहीं होता भाई, बिहेव वर्ब है, वर्ब को मॉडिफाई adverb करेगा तो नाइसली आना चाहिए, नाइस नहीं, ठीक है। चलिए पॉज कीजिए वीडियो को, जल्दी से बनाएंगे। बना लिया जी, चलिए। Never in the history of India there has been as brave, there has been नहीं, देखो नेवर शुरू में आ जाए, नेवर हार्डली रेयरली अगर सेंटेंस के शुरू में आते हैं तो इन्वर्जन का यूज़ होता है। तो इन्वर्जन बनाने के लिए पहले हेल्पिंग वर्ब, बाद में सब्जेक्ट को लेके जाएंगे, ऐसे होगा हैज़ देयर बीन, ठीक है। Never in the history of India has there been as brave a lady as Rani Lakshmibai, ठीक है। कभी नहीं हुई है हिस्ट्री में इतनी बहादुर जितना हमने रानी लक्ष्मीबाई को देखा है। He asked me to completely forget her. To के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ये इन्फिनेटिव होता है, इन्फिनेटिव को कभी भी स्प्लिट नहीं कर सकते हैं, तोड़ नहीं सकते हैं। तो ऐसे होगा he asked me to forget her completely. To और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के बीच में इन्फिनेटिव नहीं आता। बहुत ग्रामेरियंस इसके ऊपर आर्ग्यू करते हैं, कुछ लोग अब, अब मॉडर्न टाइम में यूज़ भी करने लगे हैं, लेकिन ये एक एरर माना जाता है। और कुछ कुछ कॉन्सेप्ट ऐसे होते हैं ग्रामर के जो जिनमें डिस्प्यूट रहता है, सब के सब आर्ग्यू करते रहते हैं कि मेरे वाला सही है, उसके वाला सही है। कुछ ग्रामेरियंस कहते हैं कि हमारा पॉइंट वैलिड है, कुछ कहते हैं हमारा पॉइंट्स बोनाफाइड है। तो उस केस में क्या होता है, वैसे क्वेश्चंस वेग होते हैं, एग्जामिनेशन में आने के चांसेस थोड़े कम रहते हैं उसके अंदर, लेकिन कभी कभी दे देते हैं, ऐसी बात नहीं है, कुछ नहीं पता लगता भाई, है ना। लेकिन निन्यानवे परसेंट चांसेस यही रहता है कि जो ऐसे ही टॉपिक्स आए जिन पे सबको चीज़ें क्लियर हैं, कोई कन्फ्यूज़न नहीं है। एक आधा परसेंट आ जाता है तो उस पर फिर वही वाली बात है, डिस्प्यूट रेज हो जाता है उस क्वेश्चन पे, कभी कभी उसके पूरे नंबर भी मिल जाते हैं फिर जब वो गलत साबित हो जाता है क्वेश्चन, है ना। तो वही वाली बात है, आप निश्चिंत रहिए, वैसे कॉन्सेप्ट्स आपको एग्जामिनेशन में देखने को नहीं मिलेंगे। तो ये उसी टाइप का कुछ कॉन्सेप्ट है। टू के बाद वैसे वर्ब की जो फर्स्ट फॉर्म है उसको हम कभी भी स्प्लिट नहीं कर सकते, ध्यान रखिएगा, एक एरर है। तो आपके एग्जामिनेशन में आए तो आपने स्प्लिट नहीं करना है। अखबार में कहीं लिखा हुआ मिले तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एग्जाम में आ जाए तो टू के बाद पहली फॉर्म अगर आ रही है तो उसे स्प्लिट नहीं करना है। जैसे she advised me to not go there, तो she advised me not to go there, ना कि to not go there. To और गो के बीच में नोट नहीं आ सकता, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो to forget her completely. Kunal's father advised him not to ride the motorcycle late at night. रात को देरी से बात हो रही है, लेटली नहीं आएगा, लेटली का मतलब होता है हाल फिलहाल में। ये जो रूम है बड़ा सुंदर है बट टू मच स्मॉल, फिर से आ गया टू मच, मच के बाद बेटा नाउन होता है और यहाँ तो एडजेक्टिव लिखा हुआ है और एडजेक्टिव ही चाहिए हमें यहाँ पे, क्योंकि रूम को बताना है जो भी बताना है। रूम नाउन है, नाउन को मॉडिफाई कौन करेगा, एडजेक्टिव करेगा, तो क्या करें, तो टू मच को मच टू कर दो, है ना। This room is very beautiful but much too small to accommodate all of you. He walked quick नहीं, ही वॉक्ड क्विकली होना चाहिए, बोलो हाँ। चलें जी, चलिए फटाफट से अगली बना दीजिए slides. All of them work very careful नहीं, केयरफुली। हम सब ने काम किया, कैसे किया, सावधानी पूर्वक किया, तो क्या आना चाहिए भाई, केयरफुली, ठीक है, right from the beginning. You seem to be enough rich, ये भी पढ़ाया हुआ है। ए ई एन का एक स्ट्रक्चर होता है, याद हो तो ए ई एन, ये ई से होता है इनफ, ई से होता है इनफ और एन से होता है नाउन और ए से होता है एडजेक्टिव। कहने का मतलब जब इनफ के साथ एडजेक्टिव आता है तो वो इनफ से पहले आता है, और जब नाउन आता है तो इनफ के बाद आता है। बस ए ई एन ध्यान रखिएगा। रिच लिखा हुआ है, रिच होता है एडजेक्टिव, रिच, रिचर, रिचेस्ट, तो उस केस में इनफ बाद में आता है, रिच इनफ होना चाहिए, रिच इनफ है ना, ए ई एन बस ध्यान रखना, रिच इनफ, क्लियर। तो you seem to be rich enough. हालांकि इसके पीछे क्या लॉजिक है वो मैंने पढ़ाया हुआ आपको क्लास के अंदर, अभी आप ऐसे ही समझिए क्योंकि यहाँ प्रैक्टिस कर रहे हैं हम, ठीक है, कॉन्सेप्ट नहीं समझा रहे हैं। You seem to be rich enough to buy anything you like, rich enough, good enough, tall enough, kind enough, है ना। लेकिन नाउन हो तो उस केस में इनफ पहले आता है, जैसे कि इनफ मनी, इनफ टाइम, है ना। I did not know hardly anyone, did not भी आ गया, हार्डली भी आ गया, दोनों में से कोई एक यूज़ करो, डबल नेगेटिव हो जाएगा। या तो आप बोलो I did not know anyone, या आप ऐसे बोलो I hardly knew anyone, क्योंकि पास्ट में जाएगा ना, नोट हटा, नोट हटा रहे हो तो did not लिखा हुआ है, उसे सिंपल पास्ट भी तो करोगे ना। या तो आप ऐसे बोलो I hardly knew anyone, K N E W, या फिर I did not know anyone. Double negative hardly और नोट एक साथ नहीं आ सकता है। तो या I knew, I hardly knew anyone या बोल सकते हैं, या फिर आप बोलेंगे I did not know anyone, ठीक है। चलिए, he looks full of energy today because he soundly slept. Verb के बाद adverb of manner आता है basically. She is walking slowly, आप ऐसा बोल सकते हो she slowly is walking, नहीं बोल सकते। Adverb of manner verb के बाद आता है कि वो बढ़िया तरीके से सोई, साउंडली स्लेप्ट मतलब पीसफुली सोई वो लास्ट नाइट, ठीक है। तो साउंडली स्लेप्ट गलत है, स्लेप्ट साउंडली आना चाहिए, वर्ब के बाद adverb of manner है। She looked at him lovely नहीं लविंगली, वर्ब है ना, तो उसने उसकी तरफ देखा, बड़े प्यार से देखा। लवली क्या है? लवली तो लवली क्या है? लवली एडजेक्टिव होता है ना, lovely girl, lovely boy. Fair and lovely से लिंक मत कर लेना, वो तो चलो नाम दिया हुआ है ब्रांड का, उनमें तो कुछ भी यूज़ कर देते हैं इंग्लिश, ठीक है, है ना। जैसे मैकडोनल्ड्स में आई एम लविंग इट, अब आई एम लविंग इट गलत होता है, यूज़ करते हैं वो, तो ब्रांड से रिलेट मत किया करो, वो तो गिमिक्स होते हैं। वैसे आप यूज़ करो। लवली क्या है? लवली बेसिकली एडजेक्टिव है। सर मुझे कैसे पता लगेगा एडजेक्टिव है? देखो L O V E love, ये एक नाउन है, नाउन में एल वाई लगाते हैं तो एडजेक्टिव ही तो बनते हैं, है ना। Father plus L Y father, fatherly, god plus L Y godly, man plus L Y manly, है ना। तो love plus L Y lovely. लेकिन हमें यहाँ पे एडजेक्टिव नहीं चाहिए, adverb चाहिए। कारण कि उसने देखा उसकी तरफ, कैसे? प्यार से देखा, प्यार से देखा, तो लविंगली आना चाहिए, lovingly, but he did not respond to her. चलो भाई बनाओ, बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन है इक्कीसवां, जल्दी से बनाओ, सारे ही बनाने वैसे तो।
He eats cleanlier than his cousin, ये बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। आपको पता है जैसे एडजेक्टिव जो होता है उसकी तीन डिग्रीज होती हैं, adverb की भी तीन डिग्रीज हो सकती हैं। समझ में आया? एडजेक्टिव की जैसे तीन डिग्री होती है, पॉजिटिव, कंपैरेटिव, सुपरलेटिव, adverb की भी तीन डिग्री होती है। चलो सीख लेते हैं उसी क्वेश्चन को। अब उसने बोला he eats cleanlier than his cousin. सबसे पहली बात ईट्स वर्ब है, तो उसने कैसे खाया? साफ तरीके से खाया, और कंपैरिजन भी हो रहा है किससे? अपने कज़न से। अब आप ध्यान से देखो, वर्ब है, वर्ब को मॉडिफाई कौन करता है? adverb करता है। तो adverb लिखने के लिए क्लीनली लिखना पड़ेगा आपको, क्लीनली लिखना पड़ेगा, क्लियर है। He eats cleanly than his cousin, इतना हुआ पहले से ही, ठीक है। अब देन भी लिखा हुआ है तो कंपैरेटिव डिग्री भी चाहिए होगी, तो adverb की भी कंपैरेटिव डिग्री आप बना सकते हो, cleanly, more cleanly, most cleanly. जैसे एडजेक्टिव के कंपैरेटिव बनते हैं, है ना, और सुपरलेटिव बनते हैं, ऐसे ही adverb के भी बनते हैं सेम तरीके से। वो one syllable more than one बताया था मैंने आपको। दोबारा देखो इस क्वेश्चन को। ईट्स वर्ब है, कैसे खाया? साफ तरीके से खाया, क्लीनली आना चाहिए, adverb चाहिए हमको, लेकिन देन भी है, कंपैरेटिव डिग्री भी चाहिए, तो फिर बस इसके पहले मोर लगा दो। He eats more cleanly than his cousin. The students requested their principal to be enough kind. Enough kind नहीं, काइंड इनफ, अभी पढ़ के आए A E N. I do not like such nasty things nor he does. जब नोर शुरू में आता है या फिर और आ जाए या फिर नोर नाइदर आ जाए, ये इन्वर्जन लेके आते हैं तो नोर डज ही होता है। एग्जाम्पल के तौर पे मैंने कहा कि आपने कहा कि आई हैव गोन देयर, तो मैंने कहा सो हैव आई, है ना, सो हैव आई. और से नहीं बनता, नाइदर नोर से इन्वर्जन बनता है और सो से बनता है। जैसे आपने कहा कि I have watched this movie, तो मैंने कहा so have I, so have I. अच्छा, आपने कहा I have not watched this movie, मैंने कहा nor have I, have I. I always go there, या आपने बोला I do not go there, चलो क्या बोला, I do not go there, तो मैंने क्या बोला नोर डू आई या नाइदर डू आई. तो जब नोर नाइदर जब सेम रिपीटेटिव बात के लिए यूज़ होते हैं ना, कि तुम वहाँ जा रहे हो मैं भी जा रहा हूँ, तुम नहीं जा रहे हो मैं भी नहीं जा रहा हूँ, है ना, इस तरीके की जब बातें होती है तो इन्वर्जन यूज़ होता है। इन्वर्जन के लिए फिर ही डज नहीं होगा, डज ही होगा। देखो ना कि मुझे ख़राब चीज़ें पसंद नहीं है, मुझे भी नहीं है, सेम बातें रिपीट करें, इन्वर्जन लेके आता है। It was that hot that that hot that that लिखा हुआ सो हॉट आना चाहिए। It was so hot that we postpone going out. It was bitter cold. Cold क्या होता है? कोल्ड, कोल्डर, कोल्डेस्ट एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव को मॉडिफाई adverb करेगा, बिटरली आना चाहिए, बहुत ठंडी, कड़ाके कड़ाके की ठंडी है, bitterly cold.
ठीक है, चुभ रही है, इतनी ठंडी है मतलब। चलिए अगला क्वेश्चन जल्दी से सारे फटाफट से बनाएंगे। तो चलिए बना लिए होंगे। Tendulkar scored his century more fastly than Ganguly. ये वही वाला क्वेश्चन है जो भी वो मोर क्लीनली वाला आया। इसमें खास बात यह है कि Tendulkar scored his century more fastly than लिखा हुआ। पहली बात तो फास्टली कोई टर्म नहीं होता, क्या होता है? फास्ट होता है। कैसे स्कोर किया? तेजी से स्कोर किया। वर्ब को मॉडिफाई करना है तो हमको पता है कि यहाँ पे फास्ट चाहिए, ठीक है। दूसरी बात देन भी लिखा हुआ है, ये adverb है। पहली बात तो मैं बता दूं यहाँ पे, जैसे वो क्लीनली adverb था ना कि ही ईट्स क्लीनली, ऐसे यहाँ पे फास्ट यहाँ पे adverb है क्योंकि फास्टली कोई टर्म नहीं होता है, पता है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट यहाँ देन लिखा हुआ, वहाँ पे भी देन लिखा हुआ था। वहाँ पे क्लीनली को मोर क्लीनली किया, लेकिन यहाँ पे फास्ट को मोर फास्ट नहीं कर सकते। कारण ये क्योंकि क्लीनली एक से ज़्यादा सिलेबल वाला था, जिसका मोर क्लीनली और मोस्ट क्लीनली करके बनता है सुपरलेटिव और कंपैरेटिव। लेकिन आपको पता ना फास्ट तो एक ही बारी में प्रोनाउंस हो गया, फास्ट फास्टर फास्टेस्ट, इसका तो ऐसे बनता है, इसका मोर लगा के थोड़ी बनता है। तो आप adverb का ही क्या बना रहे हो, कंपैरेटिव फॉर्म बना रहे हो, तो फास्ट नहीं आएगा, फास्टर आएगा। सेम कॉन्सेप्ट है, बस उसमें जैसे ब्यूटीफुल में मोर ब्यूटीफुल लगाते हैं और हॉट में हॉटर लगाते हैं, ये डिफरेंस होता है ना, ऐसा ही डिफरेंस यहाँ पे आ रहा है। बेसिक सी चीज़ है, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। पहली बात तो यहाँ adverb चाहिए था क्योंकि स्कोर को मॉडिफाई करना था। दूसरी बात देन लिखा था तो कंपैरेटिव डिग्री भी चाहिए था, तो फास्ट का कंपैरेटिव डिग्री फास्टर होता है, ठीक है। Doctor comes on Thursday here, अगर मैं बता देता हूँ आपको, एक ही सेंटेंस के अंदर adverb of manner भी आ जाए, प्लेस भी आ जाए और टाइम भी आ जाए, तो ये स्ट्रक्चर रहता है एमपीटी। पहले मैनर आता है, फिर प्लेस, फिर टाइम। तो आप ध्यान से देखेंगे हेयर adverb ऑफ प्लेस है और on Thursday adverb of time है, तो पहले प्लेस आता है फिर टाइम आएगा, क्योंकि मैनर तो यहाँ पे है ही नहीं, तो हेयर यहाँ आ जाएगा, ऑन थर्सडे बाद में हो जाएगा, ठीक है। तो doctor comes here on Thursday. His book is too interesting नहीं होता भाई, वेरी इंटरेस्टिंग है। His mother always makes, makes always, ये ऑलवेज जो है ना, ऑलवेज, ऑफन, जनरली, ये सब के सब बेसिकली मेन वर्ब से पहले आते हैं। पढ़ाया हुआ मैंने आपको ये adverb of frequency जो होते हैं, तो मेक्स इधर आएगा, ऑलवेज उधर जाएगा। His mother always makes delicacies, delicacies मतलब अच्छा टेस्टी खाना, ठीक है। That is not enough good, फिर से वही चीज़ होगी, गुड इनफ आएगा, वो ए ई एन वाला जो स्ट्रक्चर है, ठीक है। This hardly won liberty, liberty जो होती है, जो फ्रीडम होता है, वो ना के बराबर नहीं जीता जाता, वो मुश्किल से जीता गया है, उसमें मेहनत लगी है, तो उसके लिए हार्ड आता है। जैसे मेहनत के लिए हार्ड वर्क होता है ना, हार्डली वर्क नहीं होता ये, इसलिए दिस हार्ड वोन लिबर्टी बोलते हैं इसको, लाइटली अबेंडन नहीं कर सकते, ऐसे छोड़ नहीं सकते, ठीक है। बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस और छत्तीस, जल्दी जल्दी से बनाओ भाई, बनाओ।
Nobody else than your teacher suggested this method. मैं आपको बता दूं कि एल्स अगर टर्म दिखाई दे तो इसके साथ हम लोग यूज़ करते हैं बट, और अदर के साथ यूज़ करते हैं हम लोग then. Else but other than, ध्यान रखना, else but other than. Else है तो यहाँ पे क्या आएगा, बट आएगा। Nobody else but your teacher, सिर्फ तुम्हारे टीचर को छोड़ के किसी ने भी सजेस्ट नहीं किया ये मेथड, और कोई नहीं था, तुम्हारा टीचर ही था जिसने सजेस्ट किया। Nobody else but your teacher. He was never born with a silver spoon in his mouth. Never नहीं होता, नेवर का मतलब तो हो गया कभी नहीं। यहाँ पे सिंपल बोलना है कि वो सिल्वर स्पून लेके पैदा नहीं हुआ, मतलब वो हाई फाई परिवार में पैदा नहीं हुआ, ये बोलना था। सिंपल एक स्टेटमेंट देनी थी, he was not born with a silver spoon, ये बोलना था कि वो कभी पैदा नहीं हुआ है। कभी पैदा नहीं का क्या मतलब है कि वो सिल्वर स्पून अपने माउथ में लेके पैदा नहीं हुआ। एक इडियम है, इसका मतलब होता है अच्छे घराने में पैदा होना, बेसिकली सिल्वर स्पून है ना, ऑलरेडी आपके पास प्रिविलेजेस होना। तो he was not born with, मतलब कि वो बहुत अच्छे खानदान में पैदा नहीं हुआ है, थोड़े नीचे लेवल पे है, जो नीचे से उठा है ऊपर, है ना। बोलते हैं ना कि भाई बिल्कुल ज़ीरो लेवल से उठा है, हम लोग ऐसा बोलते हैं, ठीक है। ही वॉज रिसीव्ड मोर, देखो फिर वही वाला क्वेश्चन आ गया, कैसे रिसीव किया गया, हर्टली रिसीव किया गया। पहली बात तो H E A R T I L Y, heartily करोगे, आगे देन भी है तो इसका adverb का कंपैरेटिव डिग्री बनाओगे तो हर्टली का हर्टलियर नहीं बनेगा, मोर हर्टली बनता है, ठीक है। तो बस हो गया ये सही। शी कला शी नियरली कोलैप्स्ड होता है भाई, शी नियरली, वर्ब को मॉडिफाई करना है ना तो adverb चाहिए होगा। अब देखो वो क्लीनलियर वाला फिर से आ गया, सेम क्वेश्चन है तो मोर क्लीनली होना चाहिए, इसमें क्या ही मैं बताऊं आपको, अभी तो सिखाया था। चलो जल्दी से अगले बनाएंगे। All of them will execute the plan, verb है, कैसे एग्जीक्यूट करेंगे, स्किलफुली एग्जीक्यूट करेंगे कि जो उनके ऑफिसर्स हैं वो सरप्राइज हो जाएंगे। नो एरर है इसके अंदर, क्योंकि वर्ब को मॉडिफाई adverb कर रहा है, सो के साथ दैट है, बाकी सब सही है। ये जो रूम है ब्यूटीफुल है बट टू मच स्मॉल, फिर से वही चीज़, मच टू स्मॉल आना चाहिए, much too small. Though his actions were severe criticise, were criticised passive में वर्ब है, वर्ब को मॉडिफाई adverb करता है, बुरी तरीके से क्रिटिसाइज किए गए, सिवियरली। सिवियर जो होता है ना, पहली बात तो सर्वर लिखा हुआ है, सर्वर टर्म ही गलत है, सिवियर होना चाहिए था। सिवियर की स्पेलिंग क्या होती है, S E V E R, server नहीं है ये, सर्वर ही गलत लिखा होता है। पहली बात तो यहाँ सिवियर, सिवियर का मतलब एक्सट्रीम, ठीक है। अब यहाँ पे आता सिवियरली क्रिटिसाइज, बुरी तरीके से एक्सट्रीम वे में क्रिटिसाइज किया गया। तो पहली बात तो सिवियर यूं होता है S E V E R E और उसके बाद एल वाई लगाएंगे सिवियरली, ठीक है, ध्यान रखिएगा वर्ब को मॉडिफाई adverb करेगा।
तो though his actions were severely criticise, बहुत बुरी तरीके से क्रिटिसाइज किए गए, उसके बाद बोल रहा है he did not lose his temper, लेकिन फिर भी उसको गुस्सा नहीं आया। दे वर एक्सेप्शनल गुड ऑरेटर्स नहीं होगा, एक्सेप्शनली गुड होगा, क्योंकि ऑरेटर्स नाउन है, नाउन को मॉडिफाई कर रहा है एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव को जो मॉडिफाई करेगा वो adverb होगा, इसलिए एक्सेप्शनल नहीं एक्सेप्शनली होगा। ऑल्दो वो रूड है हर किसी के साथ, लेकिन वो बिहेव करता है नाइस। कैसे बिहेव करता है? नाइसली बिहेव करता है बेटा। चलो जल्दी से बनाएंगे। कुछ कुछ एक आधा क्वेश्चन रिपीट हो रहा है तो आप निश्चिंत रहिए, वो सेम चीज़ें हैं तो आप बना लीजिए, इतना कोई बड़ी चीज़ नहीं है, it's not a big deal, आ जाता है एक आधा question. He has been working with me for the last ten years but I can not claim that I have understood him thorough नहीं थोरली, क्योंकि थोरो का मतलब क्या होता है? कंप्लीट। तो मैंने उसे समझ लिया है पूरी तरीके से, क्या कर लिया? समझ लिया है पूरी तरीके से, वर्ब को मॉडिफाई करना था तो थॉरली आएगा, थॉरली का मतलब completely. She was so emotional stable that she was not moved by their decision to suspend her. Emotional stable नहीं बेटा, स्टेबल किसको बोल रहे हैं? देखो शी को, शी क्या है? प्रोनाउन है, प्रोनाउन को जो मॉडिफाई करेगा वो क्या है? एडजेक्टिव। एडजेक्टिव को भी जो मॉडिफाई करेगा वो क्या? adverb. तो adverb बनाना है तो इमोशनल नहीं इमोशनली, वो इतनी इमोशनली स्टेबल है कि उसको फर्क भी नहीं पड़ा उसके डिसीजन से जिसमें उसने सस्पेंड कर दिया। Whenever is the matter I shall do this work because I have to expose my working capacity at any cost. Whenever नहीं, कोई भी मुद्दा होगा मैं ये काम करूंगा, कुछ भी हो जाए, whatever is the matter, कुछ भी हो जाए, है ना, एनीथिंग हैपन्स, मैं काम करूंगा क्योंकि मुझे एक्सपोज करनी है अपनी कैपेसिटी एनी कॉस्ट। तो what ever आएगा, when ever नहीं, when ever तो जो होता है वो जगह को बता रहा है, सॉरी टाइम को बता रहा है। जब भी कोई मुद्दा होगा मैं काम करूंगा, कुछ भी बात होगी मैं ये वर्क करूंगा, कुछ भी हो जाए, है ना, एनी कॉस्ट। तो एनी कॉस्ट लिखा है तो whatever is the matter. He was looking impatient, looking impatient नहीं, लुकिंग इम्पेशेंटली, वर्ब को मॉडिफाई करना है ना, तो ही वॉज लुकिंग इम्पेशेंटली, किस तरीके से देख रहा था? इम्पेशेंटली देख रहा था, अनवांटेड विजिटर की तरह। Whenever you speak take care that other, फिर से when ever नहीं, what ever you speak, आप कुछ भी बोलें, एनीथिंग, टेक केयर, ध्यान रखें, others are not hurt by your words. चलो बनाओ भाई जल्दी से। He is sure to succeed because he is used to working very hardly, नहीं हार्ड, मेहनत की बात हो रही है, ना के बराबर नहीं। ही रैन सो फास्टली नहीं बेटा, फास्ट होता है, फास्टली कोई टर्म ही नहीं होता है। The real important thing of our life is our livelihood which differentiates us from animals. देखो यहाँ पे द रियल इंपॉर्टेंट थिंग नहीं होगा, ये द आर्टिकल थिंग के लिए आया, ये नाउन है, इंपॉर्टेंट मॉडिफाई कर रहा है उसको एडजेक्टिव है, और रियल इसको भी मॉडिफाई कर रहा है तो फिर adverb होना चाहिए ना, द रियली इंपॉर्टेंट थिंग होना चाहिए। We were very much carefully in our approach, गलत हो गया। यहाँ पे जो टर्म है वी के लिए बताना है कि हम जो ये थे अपनी अप्रोच में क्या थे, प्रोनाउन को मॉडिफाई करना, तो बेटा अब एडजेक्टिव चाहिए, adverb नहीं चाहिए। हम बहुत केयरफुल थे अपनी अप्रोच में।
Where else did you go besides the office, she asked her husband. Else और बिसाइड्स साथ साथ नहीं आ सकते, क्योंकि बिसाइड्स का मतलब होता है कि अतिरिक्त, इसके अलावा आप कहाँ गए, तो एल्स का मतलब भी अलावा है, इसके सॉरी इसके अतिरिक्त आप कहाँ गए, अलावा नहीं, इसके अतिरिक्त आप कहाँ गए। एल्स भी अतिरिक्त बताता है, बिसाइड्स भी, दोनों एक साथ कैसे आ सकते हैं? तो आप एल्स शब्द को हटा दीजिए। Where did you go besides the office, आप ऑफिस के अतिरिक्त और कहाँ गए, ऑफिस तो गए गए और कहाँ गए, जब और कहाँ गए पहले ही एक्स्ट्रा का सेंस आ गया है तो दोबारा एल्स क्यों लगा रहे हो। अब कुछ बच्चे पूछेंगे सर बिसाइड्स लिखा रहने दे, एल्स हटा दे, लेकिन सेंटेंस नहीं बनेगा। Where else did you go the office, structure नहीं बना, तो एल्स को ही हटाना पड़ेगा यहाँ पे, आप ध्यान रखिएगा। चलिए अगली कैटेगरी आपके सामने, मतलब अगली स्लाइड आपके सामने, फटाफट से बनाइए जल्दी से। तो चलिए आपने बना लिए होंगे। Such obstacles will not stop him, nothing never did, this is why he is progressing by leaps and bounds. तो ऐसी जो बाधाएं हैं उसे नहीं रोक पाएंगी, आज तक कभी नहीं रोक पाई हैं, इसी वजह से वो प्रोग्रेस कर रहा है लीप्स एंड बाउंड्स, मतलब बहुत जल्दी से वो आगे बढ़ रहा है, ठीक है। तो क्या आना चाहिए सर? नथिंग नेवर डिड गलत होता है, नथिंग भी नेगेटिव है, नेवर भी नेगेटिव है, डबल नेगेटिव हो जाएगा, तो इसलिए आपको एवर करना पड़ेगा यहाँ पे। Such obstacles will not stop him, nothing ever did, ठीक है जी। चले, he is almost quite competent, he is almost quite competent for the post of manager, so when given a chance he can lead the company to its और टू इट्स गोल। तो ऑलमोस्ट का मतलब होता है लगभग और क्वाइट का मतलब होता है पूरी तरीके से, तो ये थोड़ा कॉन्ट्राडिक्टरी नहीं हो गया? क्यों? क्योंकि कॉम्पिटेंट किसी को आप बोल रहे हो कि वो योग्य है, अभी एक, एक तरफ बोल रहे हो कि लगभग, एक तरफ बोल रहे हो पूरी तरीके से, तो कोई एक ही चीज़ लगाओ ना। तो he is quite competent for the post of manager, कि वो योग्य है मैनेजर की पोस्ट के लिए, तो उसे चांस मिलेगा तो वो कंपनी को आगे तक पहुंचा सकता है। My brother does not know to make, ये पढ़ाया हुआ है, does not know how to make होता है, नो हो गया, लर्न हो गया, डिस्कवर हो गया, टीच हो गया। उनके बाद अगर इन्फिनेटिव आता है तो हाउ का स्ट्रक्चर लेके आता है। I reached late but my friends, my friend reached later नहीं, लेटर आना चाहिए, लेटर का मतलब होता है बाद में, क्योंकि L A double T E R latter तो फॉर्मर के साथ यूज़ होता है, पहले वाला और बाद वाला। यहाँ बाद वाले का सेंस नहीं देना, बाद में वाला सेंस देना है। एडजेक्टिव चैप्टर में पढ़ाया था, उसका एरर है ये। अब आप सोच रहे हो कि सर adverb चैप्टर में कैसे आ गया, सारे चैप्टर्स कहीं ना कहीं इंटरकनेक्टेड हैं, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चन सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के आपको टेंस में देखने को मिलेंगे, कुछ क्वेश्चंस आपको टेंस के प्रोनाउंस में देखने को मिलेंगे। तो ऐसा कुछ नहीं है कि ये जो क्वेश्चन है वो पर्टिकुलरली इसी चैप्टर का है, कुछ कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो किसी चैप्टर के नहीं होते, मिसलेनियस रहते, कहीं पे भी आ जाते हैं, ठीक है। तो I reached late but my friend reached later than I did, मेरे बाद में आया वो। Her parents were upset with her because she always come home late, वो देरी से आती है, लेटली नहीं होगा। चलिए जल्दी बनाइए। She has never imposed her choice upon me but she has done so yesterday. Yesterday लिखा है ना, तो यस्टरडे के लिए आप सेकंड फॉर्म यूज़ करते हैं, हैज़ डन नहीं आएगा, डिड आएगा।
I haven't seen him since he has left his college. याद करो सिंस के इधर अगर प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है तो सिंस के इधर वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है, ओनली लेफ्ट आना चाहिए, ठीक है। सिंस के अगर लेफ्ट हैंड साइड में आपको प्रेजेंट परफेक्ट दिख रहा है तो इस साइड वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है, ये स्ट्रक्चर भी पढ़ाया हुआ है। We are very happy because he welcomed us very hotly. हम बहुत खुश हैं क्योंकि उसने हमारा वेलकम किया बड़ी हॉटली है। हॉटली क्या होता है? वार्मली आना चाहिए। वार्मली का मतलब बड़े प्यार से उन्होंने हमारी आ, क्या बोलते हैं, खातिरदारी करी है ना, हॉस्पिटैलिटी उनकी बहुत अच्छी थी और बड़े प्यार से उन्होंने हमारा स्वागत किया, वार्मली है ना। तो this movie is much entertaining. V one I N G के लिए वेरी यूज़ करते हैं, वी थ्री के लिए मच यूज़ करते हैं। मैं रिपीट कर रहा हूँ, जनरली हम लोग वी वन आई एन जी के लिए वेरी यूज़ करते हैं। I am very, I am very interested, सही है, I am much interested. This is very interesting या मच इंटरेस्टिंग, वेरी इंटरेस्टिंग। तो आई एन जी के लिए वेरी यूज़ करते हैं, वी थ्री के लिए मच यूज़ करते हैं जनरली। हालांकि इनमें भी अपवाद होते हैं, वो रेयरली आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलेंगे, जैसा कि मैंने कहा आपको। चलिए, Raghav is the wisest enough नहीं होता, इनफ के साथ जो एडजेक्टिव आता है तो उसके बाद आता है ए ई एन, अगर आपको ध्यान होगा तो पहली बात तो इनफ पहले आना चाहिए और आगे वाइज आना चाहिए, क्योंकि इनफ के साथ पॉजिटिव डिग्री का एडजेक्टिव आता है, गुड इनफ, वाइज इनफ, है ना। सॉरी, इनफ वाइज कर दिया क्या, ओहो हो, wise enough, sorry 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 sorry, enough तो उधर ही रहेगा ना, ए ई एन में इनफ तो बाद में रहता है ना, एडजेक्टिव पहले रहता है तो, और दा भी नहीं आएगा। Raghav is wise enough in his friend circle, ठीक है, वाइज इनफ, वाइज इनफ, ठीक है, पॉजिटिव डिग्री का एडजेक्टिव यूज होता है इनफ के साथ, ध्यान रखिएगा। I have been asked often, often की जो पोजीशन है मैंने आपको बताया था वो मेन वर्ब से पहले या फिर हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब के बीच में, तो I have often been asked, है ना, हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में, I have often been asked, ठीक है, तो ऑफन की जो जगह है वो गलत थी। सिमिलरली ऑलवेज भी यहाँ पे आता है, adverb of frequency है मेन वर्ब से पहले, तो he always comes first. As I guess our team must be, देखो वो M P T, M P T तो प्लेस और टाइम, तो पहले प्लेस आएगा फिर टाइम आएगा, हेयर यहाँ आना चाहिए, हेयर भी tomorrow. As I guess our team must be here tomorrow, be here tomorrow, ठीक है। Is the room enough large, enough large नहीं, large enough, A E N भूल गए, पहले adjective large, larger, largest, large adjective है, फिर इनफ आएगा। I must tell you that you should not, you should not have, should modal verb है उसके बाद मेन वर्ब आती है, तो जो नोट की पोजीशन है वो हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब के बीच में होती है। ये पैसिव है जिसमें वी थ्री तो मैंडेटरी होता ही है, है ना, जैसे शुड प्लस फर्स्ट फॉर्म, ये एक्टिव है ना, मॉडल वर्ब के बाद पहली फॉर्म आ रही है, इसी का पैसिव क्या बनता है, should plus be plus verb की थर्ड फॉर्म, ये बनता है ना। वो पैसिव नहीं है, सॉरी, वो पास्ट में गया हुआ है, I am sorry, लेकिन पॉइंट समझो। शुड प्लस फर्स्ट फॉर्म जो है और इसका पैसिव बनता है शुड बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। अगर नॉट यूज़ करेंगे तो इसके बीच में आता है should plus verb first, verb की फर्स्ट फॉर्म के बीच में, I should not go there, I should not tell you. Similarly नीचे वाली सिचुएशन में जब नॉट यूज़ करेंगे वो तो शुड और बी के बीच में आएगा, वही हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब की first form, helping verb main verb की फर्स्ट फॉर्म, और वी थ्री तो मैंडेटरी होता है पैसिव में। तो अगर मैं बोलूँ कि you should not write a letter, तो a letter should not be written, should not be written, not कहाँ आ रहा है, शुड और बी के बीच में आ रहा है। ऐसे ही शुड हैव थर्ड फॉर्म जब आ जाए, जैसे शुड बी थर्ड फॉर्म, ऐसे ही शुड हैव थर्ड फॉर्म आ जाए तो शुड और हैव के बीच में, जैसे शुड और बी के बीच में नोट आता है, ऐसे शुड और हैव के बीच में नोट आता है। ये पैसिव नहीं है, ये स्ट्रक्चर पास्ट का होता है कि should not have gone there, should not have told you, नहीं करना चाहिए था, नहीं बताना चाहिए था, हम बोलते हैं ना ऐसा, मैंने पढ़ाया हुआ, मुझे याद आ रहा है ये। तो नोट की पोजीशन सीखनी थी आपने, कहाँ पे आता है, शुड और हैव के बीच में आता है, ठीक है। आई वॉज एक्सटेटिक हैप्पी, देखो हैप्पी क्या है, एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव को कौन मॉडिफाई करेगा, adverb करेगा। एक्सटेटिकली हैप्पी आना चाहिए। The wound in my hand not yet completely healed होना चाहिए। वी थ्री को कौन मॉडिफाई करेगा, adverb करेगा ना, कंप्लीटली हील्ड होना चाहिए, ठीक है। वैसे यहाँ पे ये पार्टिसिपल है, ध्यान रखिएगा, लेकिन फिर भी मॉडिफाई तो उसे कौन करेगा। पार्टिसिपल क्या होते हैं, पार्टिसिपल या तो वी थ्री होते हैं या एडजेक्टिव होते हैं। अब ये कुछ भी हो, चाहे वर्ब हो चाहे एडजेक्टिव हो, मॉडिफाई तो adverb ही करेगा ना, तो कंप्लीटली हील्ड होना चाहिए। वैसे यहाँ पे ये एडजेक्टिव है, हील्ड वर्ब भी नहीं है। अब वो कैसे, क्योंकि जो वाउंड है वो आपका सब्जेक्ट है, उसकी जो वर्ब है वो ये रही इज गिविंग। तो सब्जेक्ट को वर्ब मिल गई, तो हील्ड को अगर आप वर्ब बना रहे हो तो इसका सब्जेक्ट कहाँ है, ये वर्ब है ही नहीं, ये पार्टिसिपल है, ये एडजेक्टिव है। यस सुन नो, क्या हील नहीं हुआ, वाउंड हील नहीं हुआ है, नाउन को जो एक तरीके से मॉडिफाई करे, समझ में आया। लेकिन पॉइंट वो नहीं रहा, पॉइंट ये था कि ये वी थ्री हो चाहे एडजेक्टिव हो, मॉडिफाई तो adverb करेगा, completely healed. The serial which appeared quite interesting initially turned out to be boring in its later, बाद वाले पार्ट्स में, दूसरे वाले नहीं, बाद वाले पार्ट्स में। नेवर जब शुरू में आता है तो इन्वर्जन लेके आता है, नेवर हैव आई लिसन्ड होगा। Of all the friends I have had he is the most helpful and less नहीं लीस्ट एरोगेंट होगा। जब एक तरफ यहाँ पे मोस्ट हेल्पफुल है, सुपरलेटिव डिग्री है, तो एंड के दूसरी तरफ भी क्या होगा आपका, लीस्ट एरोगेंट, सुपरलेटिव डिग्री होगा ना, लिटिल लेस लीस्ट।
Watch how careful the sparrow knit the straws into one another to form one. Watch how, how careful knit the sparrow knit the straws. Straws मतलब तिनका, निट मतलब बुनना। तो कैसे वो तिनका तिनका लेके आती है और अपना घोंसला बनाती है, तो बनाना, निट मतलब बनाना। तो वर्ब को मॉडिफाई करना है ना बच्चा, बोलो भाई। तो वॉच हाउ केयरफुली निट किया उन्होंने, कितना सावधानी पूर्वक बुना है ना, कैसे बुना, सावधानी पूर्वक बुना। एल्स के साथ बट आता भी देखा, other than else but. Enough hot नहीं, हॉट इनफ होना चाहिए। It is hot enough to make you hot enough. You deserted her, तुम नफरत करते, तुमने नफरत करी उससे, but she yet loves you a lot. पहली बात तो इसे डिजर्ट करो, ये टाइपिंग मिस्टेक होगी। तुम उसे नफरत करते हो लेकिन वो फिर भी तुम्हें प्यार करती है, ये बोलना था। अब भाई यहाँ पे येट और बट कैसे आ गया, स्टिल आना चाहिए। But she still loves you a lot, तुम नफरत करते हो बट वो अभी भी तुमसे मोहब्बत करती है। The train is already left, train is नहीं लेफ्ट है ना, हैज़ ऑलरेडी लेफ्ट आएगा, हैज़ के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। She was too glad to see you. अब आप सोच रहे होगे सर टू के बाद अच्छी क्वालिटी वाले एडजेक्टिव तो आते नहीं, आपने पढ़ाया था बुरी वाले आते हैं। फिर आप कहोगे सर मुझे बात ध्यान आ रही है, आपने कहा था अगर आगे to plus first form continue तो कुछ भी आ सकता है, अच्छी क्वालिटी बुरी क्वालिटी दोनों, है ना, आप ऐसा सोच रहे होगे। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ जब टू के बाद उस केस में टू प्लस फर्स्ट फॉर्म आता था उसका मीनिंग होता था इतना की और नेगेटिव सेंस देता था। तो क्या इस स्ट्रक्चर का ये मतलब है कि तुम इतने खुश हो कि तुम देख नहीं सकते? जैसे ही इज़ है ना टू वीक टू वॉक, इतना वीक है कि चल नहीं सकता। Too weak to walk, to के बाद टू प्लस फर्स्ट फॉर्म आता है तो ये स्ट्रक्चर होता है इतना की और नेगेटिव सेंस देता है। क्या ये वाला स्ट्रक्चर दे रहा है कि तुम इतने खुश हो कि तुम देख नहीं सकते? वो स्ट्रक्चर है ही नहीं यहाँ पे। तो कहने का मतलब टू ग्लैड गलत हो गया, क्योंकि टू जो है वो नेगेटिव चीज़ों के साथ आता है। अगर वो टू प्लस फर्स्ट फॉर्म वाला स्ट्रक्चर कंटिन्यू होता, वो इतना की और नेगेटिव वाला, तो बात अलग थी, तो ये सही हो सकता था। जैसे this news is too good to be true, too good to be true, समझ में आया? टू बी इतनी सही, इतनी अच्छी है कि सही नहीं हो सकती है। यहाँ पे टू गुड हो सकता है, लेकिन यहाँ पे टू ग्लैड नहीं होगा क्योंकि वो इतना की वाला स्ट्रक्चर ही नहीं है। तो अब क्या करें जी, तो इसे वेरी कर देना बस, क्योंकि वेरी तो किसी के साथ भी आता है, अच्छी बुरी दोनों क्वालिटीज़ के साथ। She was very glad to see you, ठीक। दे आर काइंड मच नहीं, दे आर काइंड इनफ आना चाहिए, है ना। They are kind enough to help us. I behaved coldly, मैंने बुरी तरीके से व्यवहार किया उस क्रिटिकल सिचुएशन में। So everybody appreciated me coldly, और अप्रिशिएट किया, कोल्डली का मतलब गुस्से से, तो अच्छे तरीके से किया होगा ना जब अप्रिशिएट किया, तो कोल्डली नहीं coolly, C double O double L Y, coolly, coolly मतलब बहुत अच्छे तरीके से, कूल मैनर में, in a cool manner, composure अपना मेंटेन करते हुए, बैलेंस, दिमाग को शांत रखते हुए।
I have hardly never criticise them. अब ध्यान से देखो यहाँ पे I have hardly भी आ गया, नेवर भी हो गया, डबल नेगेटिव हो गया। अब आप सोच रहे होगे ए पार्ट में गलती है या बी पार्ट में है, है ना। तो ध्यान रखिएगा हार्डली स्ट्रक्चर तो यूज़ कर सकते हैं ना, I have hardly eaten this बोल सकते हैं, I have never eaten this, seldom eaten this बोलते हैं ना ऐसा। तो हार्डली में क्या दिक्कत है, नेवर हटाओ अगले पार्ट में। जब यहाँ तक सेंटेंस सही है, पढ़ना यहाँ से शुरू करते हो ना, तो जब यहाँ तक सही है तो ज़बरदस्ती का इसी पार्ट में गलती क्यों निकालनी है, आगे निकालो ना, डबल नेगेटिव है, नेवर नहीं आएगा। I think she is very more more successful, comparative degree है, कंपैरेटिव डिग्री को मच मॉडिफाई करता है। She sorry he behaved yesterday foolishly there, वो एम पी टी करो भाई, एम पी टी। सबसे पहले मैनर, मैनर का मतलब फुलिशली आएगा, फिर प्लेस, प्लेस मतलब देयर आएगा, फिर यस्टरडे आएगा। तो he behaved foolishly there yesterday, यही होगा ना, M P T, he behaved foolishly there yesterday, ये बनना चाहिए। As I think she has not जज me correctly therefore she is very annoyed with me. जैसा कि मैं सोचता हूँ कि उसने जज नहीं किया मुझे correctly, therefore she is very annoyed. Annoyed verb की थर्ड फॉर्म मैंने कहा था उसके लिए मच आता है, much interested, very interesting. Often का प्लेस गलत है, I often use to, main verb से पहले बताया था ना, या तो हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब के बीच में या मेन वर्ब से पहले। तो मॉडल वर्ब है यहाँ पे है। चलो, I often use to take a break from my packed schedule for playing cricket. It was too much painful कैसे होगा, मच टू मच है ना, मच के बाद तो नाउन होता है, तो मच टू करना पड़ेगा ना इसे, मच टू, टू के बाद एडजेक्टिव आ सकता है painful. It was much too painful. Mangoes taste more, बड़ा प्यारा क्वेश्चन। देखो भाई, अब आप सोच रहे हो कि वर्ब को मॉडिफाई करेगा adverb आना चाहिए, तो स्वीटली सही है, और स्वीटली का फिर देन लिखा है तो कंपैरिजन भी बनाना है तो मोर स्वीटली कर दिया, नहीं ऐसा नहीं होगा। टेस्ट के बाद, अपीयर के बाद, स्मेल के बाद, ये लिंकिंग वर्ब होती है, इनके बाद कभी adverb होते ही नहीं है, एडजेक्टिव होते हैं। इट टेस्ट गुड होता है या वेल होता है, बताओ मुझे। इट इट स्मेल्स ऑफुल होता है या ऑफुली होता है? ऑफुल होता है, है ना। इट स्मेल्स टेरिबल होता है या टेरिबली होता है? टेरिबल होता है। तो मैंगोज टेस्ट स्वीट होता है या स्वीटली होता है? स्वीट होता है। टेस्ट हो गया आपका, अपीयर हो गया, जो लिंकिंग वर्ब्स मैंने लिखवाई हुई हैं बेसिकली, इनके बाद हम लोग एडजेक्टिव यूज़ करते हैं। तो पहली बात मैंगोज टेस्ट क्या करोगे यहाँ पे, पहली बात तो करोगे यहाँ पे स्वीट, पहला पॉइंट। तो दूसरा पॉइंट देन लिखा है तो इसका अब कंपैरेटिव डिग्री भी बनाना है तो स्वीटर। तो mangoes taste sweeter than any other fruit of this world. My father is very quicker, very quicker नहीं मच क्विकर, कंपैरेटिव डिग्री है ना, than I at billiards. A man of fifty can not be cold, cold हो गया, कंसिडर हो गया, इनके बाद एज यूज नहीं करते हैं। इनफ वाइज आना चाहिए, ही इज इनफ वाइज या वाइज इनफ, वाइज इनफ आना चाहिए ना, ए ई एन।
He is being very politely नहीं पोलाइट, क्योंकि ही को बताना है, ही क्या है, प्रोनाउन, प्रोनाउन के बारे में जो बताए वो एडजेक्टिव होता है polite. I have never seen a coward man like you. याद करो मैंने पढ़ाया है ये आपको, जो कावर्ड होता है ना, कावर्ड, ये अपने आप में एक नाउन होता है, और जो कावर्डली होता है, कावर्डली, ये एडजेक्टिव होता है। तो आप ऐसा कैसे बोल सकते हो, ए आर्टिकल मैन के लिए आया नाउन है, तो नाउन को मॉडिफाई कौन करता है, एडजेक्टिव करता है ना, तो कावर्डली मैन होना चाहिए। कावर्ड के बाद कभी मैन नहीं लिखते, सिंपल बोलते हैं ही इज़ अ कावर्ड, क्योंकि कावर्ड अपने आप में ही नाउन होता है। लेकिन अगर आपने मैन लिखना है तो वो कावर्ड नहीं होगा, कावर्डली मैन होगा, ध्यान रखना। बताओ भाई जल्दी से। कंसिडर है, रिफ्यूज़ है, इनके बाद एज नहीं आता है। हालांकि वो ब्रेव है लेकिन वो फेस नहीं कर सकता है ज़िंदगी के उतार चढ़ाव को मैनली, गलत हो गया। यहाँ आना है मैनफुली। मैनफुली का मतलब होता है ब्रेवली, कि वो ज़िंदगी के उतार, उतार चढ़ाव को बहादुरी से, वीरता से फेस नहीं कर सकता, क्योंकि मैनली का मतलब होता है मर्दाना, जैसे मैनली वॉइस है ना, मर्दाना आवाज़। मैनली टर्म नहीं चाहिए हमें यहाँ पे कि मर्दाना वो फेस, मर्दानगी से फेस नहीं कर सकता, बस बहादुरी से ये बोलना था, ठीक है। आप ऐसा नहीं है कि मर्दा, बहादुरी को सिर्फ मर्दाना से रिलेट करोगे, औरतें भी तो बहादुर हो सकती हैं। तो मैनली नहीं, manfully. We must try to solve our hard earn, मेहनत से कमाई पैसा होता है। When I read his biography I hardly found anything आना चाहिए, क्योंकि हार्डली के साथ नेगेटिव होता है ना, नेगेटिव है तो एनी होता है, सम तो पॉजिटिव में आता है। रिलेटिवली हॉट होना चाहिए एडजेक्टिव के अंदर पड़ा है, क्योंकि रिलेटिवली भी कंपैरेटिव डिग्री होता है, हॉटर भी कंपैरेटिव, डबल डबल कंपैरेटिव हो जाएंगे, relatively hot today. He is too much strong नहीं, मच टू स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। अगर जल्दी जल्दी में एक आधा क्वेश्चन ऊपर नीचे हो जाए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा मुझे, है ना। कभी कभी हो जाता है फ्लो फ्लो में ऊपर नीचे, लेकिन आप मुझे पता है कि मुझे माफ़ कर देंगे अगर मैं गलती से कर भी देता हूँ। पहली बात तो नहीं, मैं बहुत ध्यान से कर रहा हूँ क्वेश्चन, स्टिल अगर नहीं ध्यान रहे तो कृपया करके मुझे बताइए, आई एक्नॉलेज दैट, ठीक है। She is none too intelligent, अभी घनी कसूती अंग्रेजी नहीं बोला, आई एक्नॉलेज दैट है, यो यो इश बॉय। चलो, she is none too intelligent. अरे नन टू का मतलब क्या होता है, not very intelligent. She is none too intelligent, she may pass the exam. कुछ गलती है इसके अंदर, लो। She is none too intelligent या शी इज, अगर नॉट वेरी आएगा यहाँ पे, सुनो ना मेरी बात, क्योंकि नन टू का मतलब होता है नॉट वेरी और ओनली टू का मतलब होता है वेरी।
तो बताओ भाई क्या करेंगे? ओनली टू का मतलब वेरी, नन टू का मतलब नॉट वेरी। तो वो इंटेलिजेंट नहीं है और पास कर लेगी, या वो इंटेलिजेंट है, बहुत इंटेलिजेंट और पास कर लेगी? है, नेगेटिव नहीं चाहिए, पॉजिटिव चाहिए। She is only too intelligent. समझ में आया? आप ऐसे ही बोल सकते हैं शी इज़ वेरी इंटेलिजेंट, क्योंकि ओनली टू का मतलब वेरी तो होता है ना, अभी तो पढ़ा है मैंने। She is very intelligent, she may pass the exam, ना कि none too intelligent. We have too much, too much too आया गलत। स्ट्रेंथ है ना, स्ट्रेंथ नाउन होता है, स्ट्रॉन्ग एडजेक्टिव होता है, तो नाउन को मॉडिफाई करने के लिए टू मच करना पड़ेगा ना, too much strength. None too या ओनली टू, तुम इंटेलिजेंट नहीं हो so you can obtain good marks. अरे तुम इंटेलिजेंट हो, ओनली टू आना चाहिए। ओनली टू बोलो या वेरी बोलो, यू आर वेरी इंटेलिजेंट या ओनली टू इंटेलिजेंट। सेल्डम जब शुरू में आता है तो इन्वर्जन लेके आता है, इन्वर्जन बनाने के लिए डू आई टेल करना पड़ेगा। Seldom do I tell a lie, जल्दी से बनाओ। Not only he does, not only जब शुरू में आता है तो इन्वर्जन लेके आता है, not only does he dance आना चाहिए। पिछले वाले में क्या किया था, सेल्डम डू आई टेल था ना, ठीक है। Not only does he dance. Scarcely जब शुरू में आता है तो इन्वर्जन लेके आता है, हैड आई सीन होना चाहिए। नो सोनर जब शुरू में आता है तो इन्वर्जन लेके आता है, हैड आई रीच्ड होना चाहिए, आगे देन भी आता है और स्कार्सली के साथ वेन भी आता है, ठीक है अभी। नॉट ओनली के साथ बट ऑल्सो आता है, ठीक है अभी। I guess this moment is much exciting, V one I N G है तो वेरी आना चाहिए। सुरेश जो एनॉयड है वी थ्री है तो मच आना चाहिए। कैसी रही रिपोर्ट, मज़ा आया? आई होप सेशन अच्छा लगा होगा और आपने सवाल साथ साथ सॉल्व करने की कोशिश की होगी और कुछ नई चीज़ें सीखी होंगी। अगर कॉन्सेप्ट्स पढ़े हैं तो आपको मज़ा आ गया होगा, नहीं पढ़े तो बात तो यहाँ तक आओगे ही नहीं, शायद मेरी ये बात सुन ही नहीं रहे होगे, बीच में ही भाग गए होगे, है ना। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन रखें सबसे पहली बात। दूसरी बात, मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में अब और क्या पढ़ना चाहते हैं आप लोग। आपके कमेंट्स को मैं डेफिनेटली अप्रिशिएट करूँगा। आप बताइए सेशन कैसा लगा, क्या नई चीज़ें सीखी और क्या नई, क्या नया पढ़ना चाहते हो, ठीक है। तो ये सारी बातें कमेंट सेक्शन के थ्रू हम लोग करेंगे। आप ये मत सोचिए कि मैं आपके कमेंट्स पढ़ता नहीं हूँ, डेफिनेटली पढ़ता हूँ, सबके पढ़ता हूँ, बस रिप्लाई नहीं दे पाता हूँ क्योंकि बहुत सारे हो जाते हैं। पढ़ता मैं सबके कमेंट्स हूँ, निश्चिंत रहिए आप लोग, ठीक है। तो टेलीग्राम चैनल आप लोग ज्वाइन रखिए। उसके अलावा अगर कोई बच्चा अनअकैडमी प्लस पे मुझसे पढ़ना चाहता है, जैसा कि आप लोग जानते हैं मैं वो BANK एग्जामिनेशन के लिए पढ़ा रहा हूँ फिलहाल, तो BANK एग्जामिनेशन के लिए नए बैचेस शुरू हो रहे हैं पच्चीस तारीख से। एक basic to advance conceptual course शुरू हो रहा है और एक basic to advance level up course शुरू हो रहा है, जिसमें clerk pre PO, pre clerk mains, PO mains level के हिसाब से तैयारी करते हैं दोनों कोर्स। और एक टॉपिक वाइज प्रैक्टिस कोर्स भी शुरू हो रहा है, जैसे ये नाउन, प्रोनाउंस, वर्ब्स के प्रैक्टिस क्वेश्चन वाले। तो ये तीन तीन कोर्सेज शुरू हो रहे हैं अप्रैल के एंड में, मतलब पच्चीस से शुरू हो रहे हैं ये। तो आप लोग इन कोर्सेज को देखना चाहें मेरे, और जो मैंने पढ़ा दिए कोर्सेज और जो मैं पढ़ाऊँगा वो सारे कोर्सेज का एक्सेस आप ले सकते हैं अनअकैडमी प्लस सब्सक्राइब करके। Plus at the same time प्लस का मतलब अनअकैडमी प्लस नहीं था, प्लस का मतलब यहाँ मोर ओवर था। एट द सेम टाइम आप दूसरे टीचर से भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। Quants, reasoning, general awareness, English complete package का एक सब्सक्रिप्शन होता है जिसमें मेरे अलावा सभी टीचर से पढ़ पाएंगे। सब्सक्रिप्शन एक है, टीचर्स सारे हैं, अनलिमिटेड एक्सेस रहता है मेरे कोर्सेज का और बाकी टीचर्स का भी। BANK एग्जामिनेशन गोल सिलेक्ट कर लेना और जब भी सब्सक्राइब करो ये रेफरल कोड यूज़ कर लीजिएगा, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। डेली लाइव क्लास होती है ज़बरदस्त लेवल पे, चाहे वो कॉन्सेप्ट की क्लासेस हो, प्रैक्टिस हो या डिस्क्रिप्टिव हो। पीछे पड़े भी हैं कोर्सेज, आप पुराने कोर्सेज भी देख सकते हैं अगर आपको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है, दुनिया भर का कंटेंट पड़ा है तो स्ट्रक्चर में और रेगुलर बेसिस पे आप तैयारी चाहते हैं तो डेफिनेटली आप लोग सब्सक्राइब करके देख सकते हैं सेशन, है ना। तो खुली बाहों से आपका स्वागत है। मुलाकात करेंगे फिर नेक्स्ट सेशन में। ध्यान रखिए अपना, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत प्यार।